बिस्मिल्यक्मन रहीम असलाम अलेकूम मैं हो मिसीजम सौध और आप देख रहें रजम सौध फूड यूट्यूब चैनल आज हम आपके साथ शेयर का रहें जी बहुत ही यमी और टेस्टी विंटर स्पैशल जाइवा डेजिट की रेसिपी वह है शाही गजरीला की रेसिपी गाजर खीर की रेसिपी हम इसे प्ल费 शाही गजरीला बोलते हैं कि सपैशल त्रीके से हम स्पैशल चीज़ों साथ से बनाएंगे बहुत ही असान और बहुत यह यमी यह रेसिपी बनती है तो रिक्वेस्ट यही है कि विडियो को पूरा देखियगा इसको स्किप हैं तो प्लीज जो है वो जल्दी से मारे चैनल को सब्क्राइब कर लें और बेल का इकन सूर्ट भाइएगा ताके मारी जो भी वीडियो आती है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और यह बिल्कुल फ्री है तो चलिए मिलके बनाते हैं और देखते हैं कि यह यम इनको हमने तकरवन दो गंटे और इससे भी ज्यादा थोड़ी देर हमने इसे बगो कर रखती है ता पानी में बहुत अची तरह यह सौफ्ट हो चुके हैं सोख हो चुके हैं तो अब यहां पे एक बिलेंडर जाग लेंगे उसी पानी के साथ हम जो अची तरह दोने के बात चावलों को हमने पुया था तो चावल बिलेंडर जाग में डालेंगे और थोड़ा सा जावल और पानी डालकर हम इसमें जावल तो किरबन एक दो कप हम जावल और पानी डालेंगे इसके साथ मारे चावल अच्छी तरह जावल बिलेंड हो जाएंगे इनको बिलेंड कर ल कि यहां पिसको साइट पर रखेंगे तो यहां पर हम ने एक किलो गजरे ली थी उनको दोकर ग्रेट कर लिया तो यहां पे पैन लेंगे तो इसमें जो हम दो टेबल स्पून जो आप देसी घी डालेंगे यह मेरा होमेट देसी घी आ तो गाजन को यहां जो करना है, सौफ्ट करना है बहुत जल्दी यह सौफ्ट हो जाती है, चमच हमने चलाते रहना है, प्यारी सिन की खुश्पोन स्टार्ट हो जाएगी और इनका कलर भी जाय को स्टार्ट हो जाएगा, है तब तक हम नेंके इन सोब्स को या यहां सोटे का करें तो यहां देखें इनका कलर चेंज हो चुका दूद ये फुल फैट जो है वो फुल क्रीम दूद है खुला दूद हम जूस करते हैं आप कोई सब भी दूद जाए वो इस्तमाल कर सकते हैं फुल क्रीम जो दूद होता है उसे बहुत अच्छी जो है हमारी खीर बनेगी मिक्स करेंगे दूद को और यहां पर चमच चलाती रहेंगे हम वक्फ़े वक्फ़े से और फुल फ्लैम करेंगे ताके इसको बॉइल आ जाए चमच चलाती रहना है क्योंकि बॉइल आने से इसमें गुठलियां भी पाड़ सकती हैं तो यहां देखें बॉइला ना स्टार्ट हो गया तो हाफ टी स्पून हम जाएं यहां पर सबस लाची का पॉडर डाल रहें आपके पास पॉडर नहीं है तो साबत लाची भी आप डाल सकते हैं फ्लिवर के लिए तो यहां पर हमने जो अपने चावल ब्लेंट करके रखे थे वो भी शामल कर देंगे तो अब यहां पर पहले हमने एक दो मिट के लिए तेज फ्लैम रखने हैं और अस्ता करके फ्लैम पक्वे वक्षे से चमच चलाते रहना है क्योंकि चावल नीचे बैठ जाते हैं दूद के और नीचे तले में लगने का हत्रा होता है चमच हमने बीच बीच में चलाते रहना है तक हमने 5-7 मिट से फुल फ्लैम पर पकाएंगे तो इसके बाद हमने इसकी फ्लैम स्लो कर देनी है और इसके ठिक होने तक हमने पका लेना है तो यहां देखें यह माशाला बहुत प्यारी जो थिक हो चुकी है चावल मारे बहुत तरह पक चुके हैं तो अभी स्टेज पर डालेंगे हम चीनी एक कप चीनी हम डाल रहे हैं जाएं पर बहुत मीठी है तो उससाब से यह इनफ है यहां पर पर पानी चोड़ेगी तो इसको भी हमने पान से साथ मिट पकाना है ताकि पानी पक जाए उसका पानी ड्राइ हो जाए तो यहां पर चीनी का पानी भी पक चुका है बहुत अची तरह यमी सी मारी का घ। 擌ट हो गई है तो इस ऐलेगेँ कप को देखिएगा, मिक्स करेंगे और थोड़े देर पकाएंगे तो गरम जो आए वो दूद के साथ कोया मेल्ट हो जाएगा और बहुत क्रीमी सी इसको जो आव लुक देगा इस स्टेज पे आप लुक देख सकते हैं बहुत जमी और क्रीमी जो है वो हमारी शाई गाजरेले को जो है वो लुका चुकी है सर्दियों में एक दफ़ा तो जरूर ही ये बनता है वैसे तो करम गरम सारे जो है वो डिजर्ट पना जाते हैं सर्दी में लेकिन गजरेला ऐसी चीज है कि यह जुरूर ही बनता है तो हमारे हां तो आजकल गैस्ट जो है हमारी बेटी की पताईश हुई है तो आते ही रहते हैं तो थोड़े से ड्राइफ रूट यहां पर डालेंगे मिक्स करेंगे और आप जो है वो आखर में हम डालेंगे मलाई यह गार के दूद से जो है वो हमने बलाई लिया आप इसमें ट्रेट्रा पाक क्रीम भी डाल सकते हैं बहुत क्रीमी उससे भी टेक्स्च्चर आएगा लेकिन यहां पर चलिक फिलम बंद कर देंगे और मिक्स करेंगे बहुत ही यमी और क्रीमी सी जो है वो लुकाई हमारी काजर खीर को कि अब हुआ है कि जब यह थंडी होगी तो और ज्यादा थिक और क्रीमी हो जाएगी तो यहां पर हम चूले की फिलम बंद करेंगे और इससे थोड़ा सा जो है वो ठंडा होने देंगे मान रही मारीखी जो है यहां पे ठंडी हो चुकिया रोम Łटों ट्रेचर पे चुकिया है इसकी आप लुक चेक करें कि t Formula और क्रीमी और क्रीमी ठाइश फाण संन को बहुत्थ ही यमी और बहुत ही टेस्टी जितनी atrave सॉट देखने में में एतनी मझे दार केस्टी ये तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा तो चैनल पर नए हैं तो प्लीज जो आप हो जाने से पर ले चैनल को जरूर सब्क्राइब कर लीजेगा बेल का आइकन जरूर दबाईएगा तक मारी हाराने वाली नए वीडियो का नटिफिकेशन जाना सबसे पहले आ अला हाफीज